दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की मेरी वीडियो ग्रेच्युटी पर है। ग्रेच्युटी भुगतान अधिनियम, जो जिसका उद्देश्य था रिटायरमेंट के बाद कर्मचारी को आर्थिक सहायता प्रदान करना, अतिरिक्त आर्थिक सहायता प्रदान करना। और ग्रेच्युटी का वैसे मुख्य उद्देश्य सीधे सीधे शब्दों में समझे तो कर्मचारी यानी जो एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय को किसी प्रतिष्ठान द्वारा अपने प्रतिष्ठान में रोक रखने के लिए एक प्रकार का प्रलोभन या सीधे शब्दों में कहें तो एक प्रकार का लालच है। वो किस तरीके से, सपोज करिए किसी कर्मचारी को किसी कंपनी में कार्य कर दो से तीन चार साल के आसपास हो गए हैं जॉब करते हुए, और वो जॉब बदलना चाह रहा है, लेकिन उसके दिमाग में क्या आएगा कि भाई दो तीन चार साल तो मुझे हो गए और पाँच साल बाद जो डिसाइड है, फिक्स है, पाँच साल बाद ग्रेच्युटी बनती है, तो वो क्या करेगा, एक दो साल और वहीं पे गुजारने की कोशिश करेगा। कर्मचारी क्या करेगा, उस प्रतिष्ठान में पाँच साल पूरे करेगा, उसका बेनिफिट कर्मचारी को भी मिलेगा और उसका बेनिफिट कंपनी को भी मिलेगा, क्योंकि कंपनी में जो भी कोई जाता है फ्रेशर जाता है, कंपनी में ही कार्य सीखता है और फिर करता है। तो कंपनी ये नहीं चाहेगी कि कोई भी नया आए, काम सीखे और निकल जाए। इससे क्या होता है, कंपनी का जो प्रोडक्शन है तो काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो कोई कंपनी ऐसा नहीं चाहेगी कि एम्प्लॉय आते रहें, काम को सीखते रहें और फिर अपना जाते रहें। तो ये एक तरीके से एक सिस्टम है। तो इस तरीके से इसकी ग्रेच्युटी की समय सीमा पाँच वर्ष निर्धारित है। और सरकारी स्तर पर सरकारी स्तर पर इसको घटाने की बात चल रही है। इसको पाँच वर्ष से घटाकर तीन वर्ष करने की बात थी, लेकिन अब तो जो ताज़ा अपडेट है, इसको एक साल करने की बात जो है सरकार ने विधेयक एक जारी किया है। उस विधेयक में इसको एक वर्ष करने की बात रखी गई है। अगर ये विधेयक संसद में पास हो जाता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हो जाते हैं तो ये एक साल ग्रेच्युटी के जो एक वर्ष पूरा करने पर भी, जॉब के एक वर्ष पूरा करने के बाद भी ले सकेगा। अब ये ग्रेच्युटी के बारे में हो गया। अब ये मिलती किस तरीके से है, ग्रेच्युटी मिलने का जो तरीका है, ग्रेच्युटी के अनुसार हर साल के पंद्रह दिन के, हर साल की जो पंद्रह दिन की हमारी सैलरी हुई उसके बराबर रकम दी जाती है, हर साल के पंद्रह दिन के बराबर। माना कि आपने पाँच वर्ष बाद नौकरी छोड़ी है तो पंद्रह दिन गुना पाँच वर्ष यानी कि पिछहत्तर दिनों की सैलरी के बराबर आपको अमाउंट मिलेगा। और यदि आपने सात वर्ष बाद नौकरी छोड़ी है तो पंद्रह दिन गुना सात वर्ष यानी पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच दिनों के बराबर और यदि आपने दस वर्ष बाद नौकरी छोड़ी है तो पंद्रह दिन गुना दस वर्ष, यानी एक सौ पचास दिनों के सैलरी के बराबर आपको पेमेंट कर दिया जाएगा, वो भी एक महीने के अंदर अंदर। ये फिक्स है, एक महीने के अंदर ये करना होता ही है। अब ग्रेच्युटी निकालने का फार्मूला भी है कुछ। ये फार्मूला इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि आपकी सैलरी दस हज़ार रुपये है तो पर डे दस हज़ार रुपये आपकी सैलरी है और पर डे हो गई वो तीन सौ चौरासी रुपये, क्योंकि छब्बीस से डिवाइड करेंगे, चार या पाँच दिन वो अवकाश के होते हैं, ठीक है जी। तो तीन सौ चौरासी रुपये पर डे हो गए, तो तीन सौ चौरासी गुना पंद्रह, तो ये हो गए आपके सत्तावन सौ साठ रुपये। अब जॉब के वर्ष की गुना इसमें कर दो तो सत्तावन सौ साठ गुना, सपोज करो आपने पाँच वर्ष की है, सत्तावन सौ साठ गुना पाँच वर्ष, ये हो गए अट्ठाईस हज़ार आठ सौ के समथिंग, ये रुपये आपको मिलेंगे। फिर इसका एक फार्मूला है दूसरा, आप उस फार्मूले से भी समझ सकते हैं, चाहे तो आप नोट कर सकते हैं। इसका जो फार्मूला है वो है अंतिम सैलरी, नोट कर सकते हैं आप, अंतिम सैलरी गुना पंद्रह दिन, अंतिम सैलरी गुना पंद्रह दिन डिवाइड ट्वेंटी सिक्स, अंतिम सैलरी गुना पंद्रह बटे छब्बीस, ठीक है, जो आया वर्ष की पाँच सात दस गुना वो। माना कि आपकी अंतिम सैलरी दस हज़ार है, दस हज़ार पे बात करते हैं, माना कि आपकी अंतिम सैलरी दस हज़ार है और आपने पाँच वर्ष पूरे कर लिए हैं, तो हम दस हज़ार गुना पंद्रह, दस हज़ार गुना पंद्रह बटे छब्बीस, तो ये आया हमारा सत्तावन सौ उनहत्तर। अब हमने पाँच वर्ष नौकरी की है तो सत्तावन सौ उनहत्तर गुना पाँच, ये हमारे वही आ गए अट्ठाईस हज़ार आठ सौ के समथिंग, ये रुपये आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये कब नहीं मिलेंगे? ये जब नहीं मिलेंगे अगर गलत आचरण, हिंसक अपराध और अनैतिक कार्य में लिप्त पाए जाने पर आपको बर्खास्त कर दिया जाए, नौकरी से निकाल दिया जाए, तब ये आपको नहीं मिल पाएंगे, तब आप इसके अधिकारी नहीं हो। और ये पाँच वर्ष से पहले किस तरीके से मिल सकता है? ये पाँच वर्ष से पहले मिलने के इसके दो ऑप्शन हैं।
या तो कर्मचारी की मृत्यु हो गई हो या दुर्घटना बीमारी के कारण कर्मचारी अपंग होकर कार्य पर ना आ सके, तब उन परिस्थितियों में ग्रेच्युटी का वो हकदार रहेगा। तो ये मेरी वीडियो थी आपको ग्रेच्युटी के बारे में बताने की। तो आशा करता हूँ आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप समझ पाए हों, और अगर आपको लग रहा है कि ये आपके फ़ायदे की नहीं है, किसी और के फ़ायदे की हो सकती है, तो आप चाहें तो इसको शेयर कर सकते हैं। और पहली बार वीडियो चैनल पर आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।